दोस्तो नमश्कार कैसे हैं आप दोस्तो आज मैं धिर से एक नई वडियो लेके आगे हूँ आपके लिए जिसमें मैं न्यू ट्वीक्स जो अपडेट वे हमकी कॉलेकशन लेके आया हूँ तो चलिए देर किये विना आज की वडियो के हम शुरू करते हैं तो दोस्तो आज के हमारे सबसे पहले ट्वीक का नाम है नौटिफिकेशन साउंड वैसे तो ये पे ट्वीक है बट जो मैं आपको सोर्स बताऊंगा आपने उसी से डाउनलोड करना आपके लिए फ्री हो जाएगा ये दिखिए गाईस आप अपने फोन में किसी भी एप की नौटिफिकेशन का साउंड चेंज कर सकते हैं लाइक गूगल मैप है ये देखिए enable sound कर देना है आपने इसमें tons of tones है किसी भी app की आपको notification आएगी उसकी different different आप उसका sound चूज कर सकते हैं और ये plus का icon देख रहे हैं यहाँ पर click करेंगे इनकी खुद की site है ये वहाँ पर site पे भी ले जाएगा आपको आपने वहाँ पर जाके भी ringtone download करनी है जो आपको suitable रखती है और आप इसको import कर सकते है ये बिल्कुल free tweak हो जाएगा आपके लिए जो मैं आपको source बताऊंगा आपने उसी source से download करना है आपके लिए बिल्कुल free हो जाएगा ये देखिए गाइस जितनी भी आपके phone की apps हैं आप सारी की सारी choose कर सकते है और जब भी उनकी कोई notification आएगी आप different different sound उसके लिए set कर सकते हैं बहुत useful tweak है ये और वैसे मैं फिर से कह रहा हूँ ये pay tweak है बट आपने जो source मैप को बता रहा हूँ और ये लिखा हुआ भी आ रहा है आपने यहीं से download करना है आपके लिए free download हो जाएगा ये दोस्तों बात करते हैं हमारे next tweak की ये देखिए आप ये effect देख रहे हैं दोनों phones की screen पे background में ये butterfly fly कर रही है ये देखिए guys इस tweak का नाम है butterfly effect इसका source भी ये देखिए मैं link में description में देदूँगा आपको ये भी बिल्कुल free tweak है download करके installation बिल्कुल easy है आपने enable कर देना है screen को बंद करने के बाद भी ये देखिए आप पीछे background में भी ये fly करती रहेंगी ऐसी दोस्तों बात करते हैं आज के हमारे third tweak की दोस्तों ये तो आपको पता होगा iPhone में कोई ऐसी option नहीं होती कि हम अपने phone को reboot कर लें सिरफ setting में जाके एक ही option होती है shutdown करने की बट ये आप देख रहे हैं इस tweak का नाम है power option ये रहा जब इसको हम open करेंगे तो ये देखिए इसमें काफी option है reboot करने की power down, shutdown करने की respring, reboot user space id restart sb reload ये बिलकुल light tweak है सबसे बड़ी बात इससे आपके phone की battery भी drain नहीं होती तो ये काफी अच्छा tweak है guys इस tweak का नाम है फिर से बता दूँ power option दोस्तों बात करते हैं आज के हमारे एक और useful tweak की ये देखिए आप मेरी notification देखिए जो भी आई हुई है देखिए कितनी colorful है जो भी एप है उसी एप के color की ये notification है ये देखिए twitter हो गया इंस्टा हो गया सेम बैसी है ये देखिए guys अब इस tweak का नाम है velvet ये रहा आप अपने according किसी भी एप के color का banner चेंज करना चाहें वो कर सकते हैं ये देखिए triangle, dot इसमें काफी सारी option है जब आप download करेंगे तब आपको clear हो जाएगा medium size रखना है banner का indicator size जो है वो उसके बाद use contact picture करनी है water color करना है काफी सारी option है guys इसमें आप अपने according set कर सकते हैं इसका source मी मैंने आपको description में दे दिया है आप जाके बिल्कुल free download कर सकते है guys मैं जो आपको ये tweak बताता हूँ सारे के सारे आपको free बता रहता हूँ कैसे download करने है otherwise ये pay tweak है मैं आपको free का download करने का तरीका बता रहा हूँ इसमें फिर से देख लेए इस tweak का नाम है velvet जब आप download करेंगे tons of option है visit की लगसे setting है दोस्तों बात करते हैं आज के एक और useful tweak की ये देखिए अब आप मेरे control center का color देखिए कितना different है और कैसे module का size है ये देखिए आप अब इस tweak का नाम है magma evo ये देखिए वैसे तो ये pay tweak है बट आपने regional repo से download करना है मैं इसका source का link आपको description में भी देदूँगा आप जाके check कर सकते हैं अब ये देखिए मेरा control center के module का color देखिए कैसे आप इसको मैं change करना चाहूं तो मैं ये shift कर सकता हूं इसको इस पे लाके ये देखिए बिल्कुल change हो गया ऐसी tons of option है guys airdrop का color, bluetooth का color आप change करना चाहें कुछ भी change कर सकते हैं अपने coding ऐसी इसमें भी ये torch का notification जो ये हमारा setting है उसके बाद calculator का screen mirroring आप सबका आप color change कर सकते हैं आप अपने coding जब आप download करेंगे आप अपने coding इसको set कर सकते हैं ये देखिए मैंने music का color भी change किया हुआ है not playing जैसर यहां पर लिखा हुआ रहा है इसके coding आप अपने set कर सकते हैं वैसे तो ये language different है maybe Russian language है but easy है इसको set करना ये देखिए guys फिर से बता दूँ ये tweak का नाम है magma evo ये बिल्कुल free ये आपने region repo से डाउनलोड कर लेना है चलिए दोस्तो बात करते हैं आज के मारे सबसे last week की इसका नाम है visa ये देखिए guys मेरा phone lock होने के बाद भी module देखिए ये सारे के सारे screen पे हैं मैं चाहूँ इसको नीचे से swipe करके उपर भी ला सकता हूँ जो ये मेरा normal चलता ही है होता ही है by default जो हमारा control center उसके बाद ये lock screen पे अपियर भी होते है अब इनको install करके configure करना बहुत easy है ये रहा visa के नाम से दियान से देखिए इसकी ये preferences है select module कौन कौन से module आप अपनी screen पे लाना चाते हैं कौन कौन से नहीं आप choose कर सकते है उसके बाद इसकी appearance है जैसे मैंने उपर से screen पे किया हुआ है मैं नीचे से करना चाहूँ मैं वो भी कर सकता हूँ उसके बाद modules का size क्या है आप अपने according set कर सकते है बहुत easy है इसको select करना और ये इसकी theme है pattern है जो आप choose करना चाहिए आप choose कर सकते है तो दोस्तो आशा करता हूँ आपको आज का मेरा tutorial पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो please मेरी video को like और मेरे channel को subscribe करना मत भूलना अभी के लिए इतना ही धन्यवाद